रादे रादे प्रेंट्स मार्क पोडमा की कथा और महत इस प्रकार है हिंदो धर्म में मार्क पोडमा ते थे का पिशेश महत है मार्क पोडमा के दिन चंद्रमा अपनी शंपूर सभी कलाओं से भड़ा होता है और यही बज़े है कि इस दिन चांद की पूजा करना बेहत लावकारी होता है जो भी मागपुण मा के दिन चांद की पूजा गरता है उसके जीवन में शुक्ष मढद्धी और बैभर बना रहता है पौराणिक कत्ता के अनुषार मागपुण मा के दिन गरीम को पूजन कराने से भी पूर्णि की प्राप्ती होती है इस दिन किसी पवित्र नदी मैशनान करने के बाद दानपुन करना बेहद महत पूर्ण है कहते हैं कि ऐसा करने से ब्यक्ति के सभी पाफ मिट जाते हैं कथा इस प्रकार है पौराने कथा के अनुसार एक नगर में एक प्रामण रहता था ब्रामण के कोई जन्ता नहीं थी और बहर और उसकी पत्नी अपना जीवन यापन लोगों से दान में जो मिलता था उसी से करते थे एक बार जब ब्रामण की पत्नी नगर में बिच्छा लेने पहुंची तो नगर के लोगों ने उसे बांच कहकर बिच्छा देने से इंकार कर दिया तब भ्रामण और उसकी पत्नी ने 16 दिनों तक मा काली की उपाशना की दौनों की भक्ती से मा काली ने पशन होकर उन्हें दर्शन दिये और भ्रामण की पत्नी को गर्वती होने का परतान दिया और कहा कि हर पूर्णमा के दिन तुम दौन दीप जलाओ और हर पूर्णमा पर दीपक की संक्या बढ़ाते जाना जब तक दीपक की संक्या 32 तक ना पहुंच जाए और इस तरह भ्रामर दमपत्ती को माकारी का आश्रबाद और पूणमा पर दीप जलाने के फलसरूप एक पुत्र प्राप्त हुआ पुत्र के जन्म के बाद भी प्रामर दमपत्ती हमेशा पूणमा का प्रत रखते और पूरे नियम के अनशार पूजापाट करते थे जिसके कारण उनके पुत्र पर आने वाला शंक्या भी बड़ी आसानी से टल गया तभी से ऐसी मानता है कि पूणमा पर प्रत करने और दान इश्नान करने से भक्त की सभी मनों कामना पूरी होती है और सारे शंकर दूर हो जाते है फ्रेंड्स आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को जादा से जादा लाइक कीजिए शेयर कीजिए शाथी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके तन्यवाद फ्रेंड्स ओम नमो भगवते पास्टेवाई नमा